Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा सा zigzag बॉर्डर का डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन देखने में जितना सुंदर है उतना ही बनाने में बहुत आसान है। इस डिज़ाइन को आप गर्ल्स और लेडीज़ के किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिज़ाइन को आप एज ए बॉर्डर या ऑल projectपर भी अप्लाई कर सकती हैं। ये डिज़ाइन बनाने के लिए आपको 12 के मल्टीपल फंदे लेकर 3 फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, तो ये डिज़ाइन आपके projectपर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। 12 के मल्टीपल देखिए, आप इसमें 12 फंदे गिन लीजिए, फिर से 12, फिर से 12, फिर से 12, इस तरह से करते हुए लास्ट में आपके 3 फंदे होने चाहिए। ये डिज़ाइन सीधी साइड से शुरू होता है और 10 सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। तो चलिए देखते हैं कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं 27 फंदे और फंदे यहाँ पर मैंने नॉर्मल ही डाले हैं क्योंकि इस डिज़ाइन को बुनने के लिए हमें नॉर्मल फंदे डालने चाहिए और फंदे हल्के से आपके लूज होने चाहिए। फंदे डालने के बाद एक सिलाई सीधी साइड से और एक सिलाई उल्टी साइड से आप इसमें उल्टी बना लीजिए। और ये दो सिलाइयाँ बुनने के बाद अब यहाँ से हमारा ये डिज़ाइन शुरू हो जाएगा। तो ध्यान से देखिए डिज़ाइन की पहली सिलाई कैसे बनेगी। पहला फंदा एस्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए। अब धागे को पीछे करेंगे और एक फंदा ये सीधा बना देंगे। ये दो फंदे बुनने के बाद अब यहाँ से हमारा ये डिज़ाइन शुरू हो जाएगा। तो देखिए धागा अपनी तरफ लेकर आएंगे, लपेट कर एक जाली बना देंगे और यहाँ पर अब हम देखिए एक, दो, तीन और चार फंदे ये उल्टे बनाएंगे। अब तीन फंदे का एक फंदा बुन देंगे। देखिए एक, दो और ये तीन, इन तीनों को इस तरह से एक साथ लेंगे और तीन का एक फंदा उल्टा बना देंगे। फिर से हम चार फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन और ये चार। अब धागा अपनी तरफ रहे और एक फंदे को इस तरह से सीधा बुन देंगे। तो ये देखिएगा स्टार्टिंग के ये दो फंदे छोड़कर यहाँ तक हमने बारह फंदे का डिजाइन बनाया है। इसी को बार-बार रिपीट करना है। तो देखिए मैं आपको गिनकर दिखा देती हूँ। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और ये बारह। बीच में जो हम तीन का एक करते हैं तो दो फंदे कम हो जाते हैं। एक जाली से हमने यहाँ पर बढ़ा दिया, एक यहाँ पर बढ़ा दिया। तो अब यही बारह बारह फंदे का डिजाइन बार बार रिपीट करना है। तो ध्यान से देखिए, धागे को अपनी तरफ लेकर आएंगे, लपेट कर एक जाली बना देंगे और चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार, और तीन फंदे लेंगे और तीन का एक फंदा इस तरह से उल्टा बुन देंगे। फिर चार फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन और ये चार। धागा अपनी तरफ रहे और एक फंदे को सीधा बना देंगे। तो आपके जितने भी फंदे हों ऐसे ही बारह बारह फंदे का डिजाइन बार बार रिपीट कीजिए। लास्ट में आपका एक फंदा बचेगा, इसे उल्टा बुन दीजिए। तो पहली सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो गई। दूसरी सिलाई उल्टी साइड से इसकी पूरी उल्टी ही बनेगी। इस डिजाइन में उल्टी साइड की सारी सिलाइयाँ उल्टी बनानी होती हैं। तो देखिए धागा अपनी तरफ कीजिए और उल्टा बुनते हुए सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए दो सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। अब आ जाइए इसकी तीसरी सिलाई और सीधी साइड पर। तीसरी सिलाई को ध्यान से देखिए, पहला फंदा स्टिच है, धागा पीछे करेंगे और अब दो फंदे सीधे बनाएंगे। देखिए एक और ये जाली वाला दो। धागे को अपनी तरफ करेंगे और लपेट कर इस तरह से एक जाली बना देंगे। अब तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन, और यहाँ बीच में अब तीन फंदे का इस तरह से एक फंदा बना देंगे। फिर से तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन। धागा अपनी तरफ रहे और अब ये वाले तीन फंदे हम सीधे बना देंगे। देखिए एक, दो और ये तीन। फिर से डिजाइन को रिपीट करेंगे, धागा अपनी तरफ और लपेट कर एक जाली बनाएंगे। फिर तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन, और बीच में तीन फंदे का यहाँ एक फंदा बना देंगे। फिर से तीन फंदे उल्टे बुनने हैं, एक, दो और ये तीन। धागा अपनी तरफ रहे और दो फंदे को लास्ट में ऐसे सीधा बुनेंगे और स्टिच को हम उल्टा बुन देंगे। अब आ जाइएगा इसकी उल्टी साइड पर और चौथी सिलाई पर, इसे उल्टा बुनकर कंप्लीट कर देंगे। तो आप भी इसे उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लीजिए। तो ये देखिए पांचवी सिलाई है और सीधी साइड है। पांचवी सिलाई को देखिए कैसे बुनेंगे। पहला फंदा स्टिच है, इसे उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे और अब यहाँ तीन फंदे सीधे आएंगे, एक, दो और ये तीन। तीन फंदे सीधे बुनने के बाद धागे को अपनी तरफ ले आएंगे, लपेट कर एक जाली बनाएंगे और दो फंदे उल्टे बुन देंगे। फिर बीच में तीन फंदे का यहाँ एक फंदा बना देंगे। फिर से दो फंदे उल्टे, एक और ये दो। धागा अपनी तरफ रहे और यहाँ अब पांच फंदे हम सीधे बुनेंगे। देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। फिर से देखिए धागे को अपनी तरफ़ ले आएँगे, लपेट कर एक जाली बना देंगे और दो फंदे ये उल्टे, फिर तीन का एक फंदा उल्टा बुन देंगे। अब दो उल्टे, एक और ये दो। अब देखिए धागा अपनी तरफ़ रहे और ये लास्ट में हम पहले तीन फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो और ये तीन, और एस स्टिच को उल्टा बुन देंगे। पाँच सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। छठी सिलाई उल्टी साइड से उल्टा बुनते हुए इसकी कंप्लीट कर देंगे। छह सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। सातवीं सिलाई है और सीधी साइड है। सातवीं सिलाई को देखिए, पहले फंदे को उल्टा बुन लेंगे, धागा पीछे और अब यहाँ चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और लपेट कर एक जाली बना देंगे। अब एक फंदा उल्टा, फिर तीन फंदे का यहाँ एक फंदा बना देंगे, फिर एक फंदा उल्टा, धागा अपनी तरफ रहे और अब यहाँ सात फंदे सीधे बनाएँगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे, लपेट कर एक जाली बनाएँगे, एक फंदा उल्टा और यहाँ तीन का एक फंदा बना देंगे, फिर एक फंदा उल्टा और फिर लास्ट में भी आपके देखिए धागा अपनी तरफ करके चार फंदे सीधे बना देने हैं। बीच में आपके सात सात फंदे बनते चले जाएँगे, दोनों साइड पर चार चार सीधे आएंगे और स्टिच को उल्टा बुन देंगे। अब आ जाइए इसकी उल्टी साइड पर और आठवीं सिलाई पर इसे उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आठ सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। नौवीं सिलाई है और सीधी साइड है। नौवीं सिलाई को आप ध्यान से देखिएगा। पहला फंदा इसका स्टिच है, धागे को पीछे करेंगे और अब हम यहाँ पर पांच फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। धागे को अपनी तरफ ले आएंगे और लपेट कर एक जाली बना देंगे और यहाँ पर अब सिर्फ तीन ही फंदे उल्टे वाले बचे हैं, इनका हम एक फंदा बुन देंगे। धागा अपनी तरफ रहे और नौ फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात आठ और ये नौ। फिर से धागे को अपनी तरफ़ ले आएँगे, लपेट कर एक जाली बना देंगे और ये वाले जो तीन फंदे उल्टे हैं इनको एक साथ लेंगे और तीन का एक फंदा बना देंगे। बीच में तो आपके ऐसे ही नौ नौ फंदे आएँगे, लास्ट में आपके छह फंदे, इसमें से पांच सीधे और एक उल्टा। धागा अपनी तरफ करके पांच फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, और स्टिच को उल्टा बुन देंगे। नौ सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। दसवीं सिलाई है और इसकी उल्टी साइड है। आप इसे उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर दीजिए। यहाँ पर मैंने तीन तार वाली ऊन ली है, नौ नंबर की सिलाई यूज की है। तो इस डिजाइन को बुनने के लिए सिलाई आप अपनी ऊन के अनुसार ले सकती हैं। तीन तार वाली हो तो नौ नंबर और अगर नॉर्मल हो तो दस नंबर की सिलाई से इस बॉर्डर को बुन सकती हैं। तो अब दसवीं सिलाई को हम उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दस सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। अब इन्हीं दस दस सिलाइयों को बार बार रिपीट करते जाएंगे तो यही डिज़ाइन आप All projectपर अप्लाई कर सकती हैं। अगर आप इसे एज ए बॉर्डर रखना चाहती हैं, अगर इतना ही बॉर्डर बुन के इसके ऊपर कोई और डिज़ाइन अप्लाई करना चाहें तो वो कर सकती हैं। और अगर आप ये चाहो तो इस डिज़ाइन को हम तीन बार रिपीट करके इस बॉर्डर की जो चौड़ाई है वो लेंथ हम थोड़ी सी ज़्यादा कर लें और फिर उसके बाद कोई भी डिज़ाइन अप्लाई करें। सभी तरह से ये डिज़ाइन बहुत ही प्यारा सा लगता है। तो फ्रेंड्स, आप इन्हीं दस दस सिलाइयों को रिपीट भी कर सकती हैं, इतना भी बुन सकती हैं, ये आपकी अपनी मर्जी है। डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.